नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। वो कहावत तो आपने सुनी होगी ना, जिसके पास पैसा होता है वो बोलता है, उसी की राजा, उसी की प्रजा, उसी के नियम और उसी के कानून। रिलायंस जियो ने यह वादा करके बाजार में आई थी कि सबको अपनी सारी सेवाएं मुफ्त देगी और आजीवन मुफ्त देगी, लेकिन अब पिछले हफ्ते से उसने ये कहा है कि आउटगोइंग कॉल अगर दूसरे नेटवर्क पर की जाती है तो छह पैसे प्रति मिनट की दर से चार्ज करेगी। इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय। तो परंजॉय, पहले ये कहा कि सारी सेवाएं मुफ्त, बाढ़ की तरह कस्टमर आए, और अब ये कह दिया कि नहीं, छह पैसे प्रति मिनट चार्ज लगेगा। क्यों?
दो कदम पीछे हट के हम शुरू करते हैं। 9 अक्टूबर रिलायंस जियो, उन्होंने कहा कि जो TRAI है, telecom regulatory authority of India, जो जो सरकारी संस्था है जो ये पूरा विनियमन करते हैं, जो रेगुलेशन करते हैं, पूरा ये जो दूरभाष क्षेत्र है, जो TELECOM SECTOR है, आज उनके सामने मजबूरी, रास्ता नहीं था।
बिल्कुल।
उनको एक जो इंटरकनेक्ट यूसेज चार्ज IUC, इसका मतलब क्या है, एक सर्विस प्रोवाइडर से आप जब दूसरे सर्विस प्रोवाइडर को आप टेलीफोन करेंगे या दूरभाष में आप बात करेंगे, एक आपको देना पड़ेगा।
हम्म।
कुछ दिन पहले ये चौदह रुपया, चौदह पैसा हर मिनट में, माफी मांग रहा हूं, चौदह पैसा, वो TRAI उसको कम कर दिया, छह पैसा कर दिया।
हम्म। चौदह पर। हम्म। हम्म।
फिर भी आज रिलायंस जियो कहा कि हाँ, सितंबर 2016 में अपने हमने वादा किया था कि सबको वॉइस कॉल के लिए, बातचीत करने के लिए आजीवन मुफ्त मिलेगा। आज हम मजबूरी में छह पैसा हर मिनट देना पड़ेगा। साथ साथ रिलायंस ये भी कहा कि आपको हम मुफ्त में डेटा दे देंगे।
हम्म। हम्म।
अगर आप दस रुपए खर्च कर रहे हैं बातचीत में और एक जीबी डेटा आपको मुफ्त मिलेगा। ये क्यों हुआ? ये क्यों हुआ, इसका कारण देखिए। अलग-अलग लोगों का अलग-अलग राय है, मगर लोग कहते हैं कि हर रोज रिलायंस जियो का नेटवर्क में 25 करोड़ से 30 करोड़ मिस्ड कॉल आ रहे थे और जो उपभोक्ता थे वो एक मिस्ड कॉल, आपके पास रिलायंस जियो का सब्सक्राइब, आप रिलायंस जियो का सब्सक्राइबर है, आपको कॉल मुफ्त में, मेरा पास एयरटेल है तो मैं एयरटेल से आपको एक मिस्ड कॉल दे दिया, आप हमें फोन किया, तो एक तरह से पूरा जो प्लेइंग फील्ड था वो लेवल नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
जो प्रतियोगिता या प्रतिद्वंदिता के लिए हर लोगों को एक प्लेइंग फील्ड होना चाहिए और आज नहीं। अभी बहुत दिन से जो रिलायंस जियो के खिलाफ या रिलायंस जियो का जो प्रतिद्वंदिता बाजार में लगे है, जैसे है एयरटेल, Bharti Airtel, आइडिया और वोडाफोन एक समय अलग था, अब एक हो गया आइडिया वोडाफोन और भारत संचार निगम लिमिटेड MTNL। इन लोग कह रहे थे कि आपका पूरा TRAI ने हमें मदद नहीं किया, उनको मदद किया।
हम्म हम्म।
उनका कहना था नहीं नहीं, ये मान वो मानने के लिए तैयार नहीं था। मगर आज वो 2016 सितंबर में इन्होंने शुरू किया, तीन साल के बाद एकदम नंबर वन पोजीशन में पहुंच गए हैं।
हम्म।
आप जितना उपभोक्ता सब्सक्राइबर्स देखिए या राजस्व जितना आ रहा है, आज जियो का लगभग 28 फीसदी पूरा बाजार का शेयर उनके पास है और एयरटेल का इससे थोड़ा सा कम है, सत्ताईस दशमलव छः के आसपास।
हम्म।
और अलग-अलग कंपनियां कह रहे हैं कि इस रफ्तार से अगर बढ़ेंगे 2022 तक तो रिलायंस जियो का 45 फीसदी पूरा बाजार आपके पास आ जाए।
हम्म।
तो जो रिलायंस जियो का खिलाफ है, जैसे एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, बीएसएनएल, उनको कह रहे हैं कि जिस तरीका से उन्होंने उनका कारोबार आगे बढ़ाया, ये एक तरह से शिकार करने वाले का, अब सबको बाजार में ख़त्म करने जाते हैं।
हम्म।
ये सचमुच प्रतियोगिता नहीं है, ये प्रतिद्वंदिता नहीं है। मगर रिलायंस कह रहे नहीं, हम तो ये जो IUC के बात किया, इंटरकनेक्ट यूसेज चार्ज, ने तेरह हजार पाँच सौ करोड़ पिछले तीन साल में दिया।
हम्म हम्म।
और देखिए जिस रफ्तार से बढ़ा, सब लोग तो ऐसे मैं समझता हूँ विश्व में ऐसे कारोबार आप नहीं देखेंगे।
हम्म।
जब उन्होंने शुरू किया सितंबर 2016 में, प्रधानमंत्री का तस्वीर आया था विज्ञापन में, उससे पहले ही उनका लगभग 20 लाख उपभोक्ता उनके साथ था, दो मिलियन के आसपास।
हम्म।
और उसके बाद एक महीना में उसको एक करोड़ साठ लाख उपभोक्ता मिल गया। वो पांच करोड़ हो गया तीन महीने से भी कम। और 2017 फरवरी तक उसको 10 करोड़ पहुंच गए। और आज अलग-अलग लोगों का अलग-अलग राय है, कोई कहते हैं 33 करोड़, कोई कहते हैं 34 करोड़ उपभोक्ता आज रिलायंस जियो का है, सबसे बड़ा कंपनी हो गए हैं। तो साथ-साथ अभी जब TRAI ने ये IUC इंटरकनेक्ट यूसेज चार्ज चौदह पैसा पर मिनट से सोलह पैसा कर दिया, ये 2017 में किया इन्होंने। एक नया एक सफ़ेद पेपर, एक कंसल्टेशन पेपर दिया। उन पहले उन्होंने कहा कि जनवरी 2020 तक, मतलब कुछ महीनों के बाद ये शून्य हो जाएगा।
हम्म।
तो इसके ऊपर बड़ा एक विवाद बढ़ गया, बाकी लोग चिल्ला चिल्ली शुरू कर दिया।
हम्म।
अब कह रहे TRAI लोगों से पूछा कि हमको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और समय देना चाहिए कि नहीं। तो इसीलिए आज रिलायंस जियो कह रहे हम मजबूरी में हैं, इसीलिए हम छः पैसा हर मिनट आप वॉइस कॉल करेंगे, आपको खर्चा हो जाएगा।
तो आउटगोइंग जो कॉल चार्ज होते हैं, उस कॉल चार्ज में अगर एक दूसरे नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पे किया जा रहा है तो दूसरे नेटवर्क वाले को तो फायदा होता होगा, क्योंकि हम उसे
और और ये जब इन्होंने घोषणा किया, साथ साथ आप देखिए एयरटेल का शेयर का कीमत बढ़ गया, आइडिया वोडाफोन का शेयर का कीमत बढ़ गया।
हम्म। हम्म हम्म
क्योंकि देखिए कुछ पिछले तीन साल में ये दो कंपनी, आज आइडिया और वोडाफोन एक हो गया, कुमार मंगलम बिरला जी उनका चेयरमैन है, इनका आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गया और इन्होंने ऋण लेना शुरू कर दिया, बैंकों से कर्ज लेना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म।
और ये दो कंपनी सिर्फ इनका ऋण पिछले दो तीन साल में दो दो लाख बीस हजार करोड़ रुपया इन्होंने बैंकों से ले लिया। और एक तरह से देखिए उपभोक्ता तो खुशी है, हमें सब कुछ मुफ्त मिल रहा है कि बहुत पैसे के लिए। आज उपभोक्ता खुशी नहीं है कि हमें पैसा देना पड़ेगा, मगर साथ साथ आप बोलिए इतना मिस्ट, इतने कॉल ड्रॉप क्यों हो रहे हैं?
हम्म
इसका एक कारण है कि जब आप कंपनी का आर्थिक स्थिति बहुत खराब है, वो निवेश नहीं करते हैं, निवेश नहीं करते हैं। और अगर आप निवेश नहीं करेंगे तो आपका जो कॉल का जो सर्विस का जो क्वालिटी है ये गिर जाता है। किसमें आपको निवेश करना पड़ता है? आपका टावर के ऊपर निवेश करना पड़ता है, स्पेक्ट्रम के ऊपर आपको निवेश करना पड़ता है।
हम्म।
अभी रविशंकर प्रसाद जी जो मंत्री है, हमारे जो कम्युनिकेशंस मिनिस्टर है, उन्होंने कहा कि हाँ हम सोच रहे हैं, आप लोग परेशान हैं, हम देख रहे हैं कि हम स्पेक्ट्रम का कीमत क्यों कम कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ये सारे कंपनी कह रहे हैं कि देखिए हमारा आप इतने पैसे ले रहे हैं स्पेक्ट्रम के लिए, बाकी देशों में सरकार इतना पैसा नहीं लेते स्पेक्ट्रम के लिए, सरकार का भी राजस्व का ज़रूरत है, इन लोग नहीं देने चाहते हैं। और देखिए एक तरह से कुछ सालों से आप कह सकते हैं कि TRAI ने सचमुच जो प्रतिद्वंदिता, जो प्रतियोगिता के लिए जो एक संतुलन होना चाहिए नहीं था, वो पुराने झगड़ा हुआ था।
हम्म।
आप कितने दिन परीक्षा करेंगे, टेस्ट ट्रायल कितने दिन परीक्षा,
हम्म
लोग सोचा कि नब्बे दिन करेंगे, मगर लगभग ढाई सौ दिन के आसपास चला गया।
आपने कहा कि पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्ट, एक दूसरे को, एक टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर दूसरा को आपको संपर्क करने के लिए, वो आपने नहीं दे पाया। एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन के ऊपर फाइन लगा दिया, TRAI ने तीन हजार करोड़ के ऊपर फाइन लगा दिया।
हम्म।
तो देखिए आज रिलायंस जियो सब बोल रहे हैं कि TRAI के लिए हो रहा है, इसीलिए आपके ऊपर, आप उपभोक्ता, आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा।
अगर मैं आपकी बात को बहुत आसान तरीके से कहूँ, अगर ऐसे पूछूँ और ये निर्णय पे जाऊँ कि एक कंपनी को ये पता होगा कि वो इस मोबाइल सेवा में काम कर रही है और मुफ्त सेवाएं दे रही है और नेटवर्क सबका अलग अलग है, तो कुछ दिनों बाद चार्ज तो उसे देना ही पड़ेगा। और अगर इस बात को हटा करके वो शुरुआत में कहती है कि नहीं हम सब आजीवन मुक्त करेंगे, तो वो दरअसल इस बात को भी लेके चल रही है कि सरकार और TRAI उसका समर्थन करेंगे, तो क्या मैं गलत हूं?
देखिए ये कंपटीशन कमीशन जो सचमुच ये प्रतियोगिता, प्रतिद्वंदिता, क्या संतुलन है बाजार में या नहीं, उनको राय को मानना पड़ेगा।
हम्म।
जब रिलायंस जियो शुरू किया, बोला हम तो नया है, बाकी लोग कह रहे थे कि हम लोग आप हमें खत्म करने के लिए आए हैं बाजार में। आप भूलिए मत, एक समय भारतवर्ष में 10 साल पहले 16 टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर था और हर जो पूरा देश को हमने अलग-अलग सर्कल में बांट दिया था, हर सर्कल में कम से कम 8 था, ऐसा सर्कल था जिसमें 16 था।
हम्म हम्म। हम्म।
कंपनी अभी डूब गया, खत्म हो गया।
हम्म।
लोग भूल जाते हैं ना, MODI MODI टेल्स्ट्रा का नाम याद है, हच का नाम है, एस्टेल, वीडियोकॉन, एयरसेल, टेलीनॉर जो नॉर्वे से आए थे, टाटा डोकोमो और MUKESH AMBANI का छोटा भाई का भी कंपनी रिलायंस कम्युनिकेशन, वो भी आज डूब गया।
हम्म हम्म।
तो एक समय बहुत सारे कंपनियां थे, आज बाकी रह गया चार ही समझ लीजिए, रिलायंस जियो, एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, और एकदम बहुत बुरा हालत है उनकी भारत संचार निगम लिमिटेड, महानगर संचार लिमिटेड। सरकार उनको पैसे नहीं देने चाह रहे, लोगों का तनख्वाह नहीं मिल रहे, तो उनका भी हालत बहुत ख़राब हो गया।
आपसे अंतिम सवाल, जब 16 से 4 हो गए, इसका मतलब ये है कि वो बुनियादी ढांचा विकसित करने में सफल नहीं हुए होंगे, उन्होंने टावर नहीं लगाया होगा, ये भी हो सकता है कि बहुत पैसे खर्च होते हैं, स्पेक्ट्रम खरीदने में उनको मुश्किलें आई होंगी, और सबसे बड़ी बात रसूख वो राजनीति के साथ बिठाने में दिक्कतें आई होंगी। तो अगर एक कंपनी के पास बहुत ज़्यादा पैसा है और कोई व्यक्ति पूछे कि इतना बड़ा व्यापार करना है हिंदुस्तान में, तो वही क्यों ना करे, तो वो गलत कहाँ है?
देखिए, जिसके पास पैसा है, आपने जैसे शुरुआत किया, बस वही है जो जीता वही सिकंदर है।
हम्म।
तो आप देखिए जिस तरह से इन्होंने इनके पास जो पैसा का जो बल है आज हम सामने देख रहे हैं। अब भूलिए मत, एक के बाद घोटाला हुई थी टू जी स्पेक्ट्रम स्कैम 2014 में MODI सरकार आने के पहले तो भारतीय जनता पार्टी हर रोज चिल्ला रहे थे कि टू जी घोटाला, टू जी घोटाला।
हम्म
फिर कोर्ट अभी तक इन्होंने अपील किया, हाई कोर्ट में है सारे केस, मगर लोअर कोर्ट ने बोला आंडीमुथु राजा के खिलाफ हमारे पास कुछ नहीं है, कुछ सबूत नहीं है। तो ये मामला पत, पता नहीं कितने दिन चलेंगे। ये जो अभी दिल्ली हाई कोर्ट में पहुंच गए हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, ये सारे लोग। मगर उसके बाद और भी एक घोटाला हुआ जिस समय आप देखिए रिलायंस जियो जिस तरह से स्पेक्ट्रम उनको मिला था, उस समय एक छोटा सा कंपनी था महेंद्रा नहाटा जी का कंपनी इन्फोटेल।
हम्म।
ये 2010 में जब 4G का स्पेक्ट्रम का नीलाम हुई थी उस समय
हम्म हम्म।
उन्होंने ये जियो ने खरीद लिया उनसे।
हम्म हम्म।
आज आज नहाटा जी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में निर्देशक है, डायरेक्टर है।
एक ही हाँ।
और देखिए उस समय और भी बहुत कुछ हुई थी। एक समय controller and auditor general CAG का एक ड्राफ्ट रिपोर्ट आया था, वो बोला कि सरकार का नुकसान था बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा, मगर जब रिपोर्ट तैयार होकर संसद में पेश किया गया वो नंबर घाट घट गया था, तीन हज़ार तक पहुंच गए हैं।
हम्म।
बीस हज़ार छः सौ तिरपन करोड़ था, वो घट के तीन हज़ार तीन सौ सड़सठ हो गए थे। तो ये एक टेलीकॉम का बहुत सारे कहानी है, मगर अगर हम जो मोटा मुद्दा है, जो मेन पॉइंट है, देखिए जो उपभोक्ता है वो सोच रहे हैं कि हमें क्या क्या फ़ायदा मिल रहे हैं, मगर असलियत क्या है, जो आपको फ़ायदा तो ठीक है मिल रहा है, मैं मान लिया, मगर साथ साथ आपका सेवा का जो क्वालिटी है ये खराब हो गया, और जिस रफ्तार से आप बढ़ रहे वो क्वालिटी उस रफ्तार से नहीं बढ़ रहे। हमारे देश में आज 135 करोड़ हमारे देश का जो लोक संख्या है, जनसंख्या है, 120 करोड़ सिम है, यानी कि सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ज़्यादा से ज़्यादा भारतवर्ष में जगह में लोग से ज़्यादा सिम है, सात सत्तर पचहत्तर करोड़ दूरभाष यंत्र है, इसमें से 35-40 करोड़ दूरभाष यंत्र मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन्स है, यानी कि अत्यंत चालाक है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
<laughs> तो ये जो देश में ये जो परिवर्तन आए हैं, एक तरह से आप कहेंगे क्रांति आए हैं, इसका दो साइड आपको देखना पड़ेगा।
हम्म, दूसरा पहलू भी है।
हाँ, उपभोक्ता फायदा मिला और साथ-साथ एक कंपनी को सबसे ज़्यादा फायदा मिला, वो है रिलायंस जियो।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। पहला पहलू हो, दूसरा पहलू हो, लेकिन सबसे बड़ा पहलू यही है कि बेतहाशा पैसा बोलता है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।